नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज आपके लिए बहुत बढ़िया रिक्रूटमेंट अपडेट लेकर आए हैं, जो कि पोस्ट ऑफिस की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। कैसे आप इसके लिए अप्लाई करेंगे, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने ही वाला हूं। सो वीडियो को एंड तक पूरा ज़रूर देखिएगा। फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और साथ के साथ बेल आइकन भी दबा लीजिएगा, जिससे आपको हर एक नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में मिलता रहेगा और समय रहते आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। वैकेंसीज़ की बात करूँ तो और भी बहुत सारी वैकेंसीज़ हैं जिनको आप हमारी वेबसाइट पे जाके चेक करके अप्लाई कर सकते हैं, जिसके लिए सिंपली आपको गूगल में जाना है और वहाँ पे जाके टाइप करना है triple W dot Glory dot com और फर्स्ट नंबर पे आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी। वहीं से सारे जॉब रिलेटेड अपडेट्स आप ले सकते हैं और चेक करके अप्लाई भी कर सकते हैं। किसी भी तरह का कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता ही सकते हैं। तो चलिए चलते हैं रिक्रूटमेंट अपडेट के ऊपर और वहीं पर चल के बाकी की इन्फॉर्मेशन जो है आपके साथ शेयर करता हूँ। तो मैं आपको ले आऊँ शॉर्ट नोटिस के ऊपर, जो कि इंडिया पोस्ट जीडीएस की वैकेंसीज़ के लिए। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, ये वैकेंसीज जीडीएस की ऑनलाइन एंगेजमेंट शेड्यूल के लिए, जिसके लिए जुलाई 2024 के लिए ये प्रिपरेशन एक्सरसाइज है जो कि वो करते हैं हमेशा की तरह नोटिफिकेशन आउट करने से पहले। तो ये जो इंटरनल डिपार्टमेंट का नोटिफिकेशन है जो कि all chief post master generals को भेजा गया है और general manager CEPT Bengaluru unit Hyderabad में भी, जिसके लिए यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं ये इसमें जो शेड्यूल है वो data entry freezing, data entry मतलब कि जितनी वैकेंसीज आपकी सिटी में जो पेंडिंग है, मतलब वैकेंसी रिक्वायर्ड है उनको, उसका डेटा वो फ्रीज़ करेंगे अपलोड करके सिस्टम में, जो कि एक सात से लेके छः सात दो हज़ार चौबीस तक होना है। Then वो डेटा एंट्री को रीचेक कर किया जाएगा आठ सात दो हज़ार चौबीस तक। Then last में उसकी अप्रूवल होगी सर्कल्स जो कि डेटा एंट्री डिवीजन्स के द्वारा, यहाँ पे नौ सात से लेके दस सात दो हज़ार चौबीस तक। जो इशू ऑफ ऑनलाइन नोटिफिकेशन, मतलब रिक्रूटमेंट के लिए जो ऑनलाइन नोटिफिकेशन आउट होता है वैकेंसीज़ का, वो पंद्रह सात दो हज़ार चौबीस तक होना है। तो यहाँ पे ये पर्पस जो है वो रहता है हमेशा ही कि जो ये एक्सरसाइज है वो हमेशा करते हैं ये पहले रिक्रूटमेंट आउट करने से पहले। तो इसके लिए ये मैं आपको जो दिखा रहा हूँ ये वैकेंसीज हैं जीडीएस के लिए जो नोटिफिकेशन है वो आउट होने के लिए। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, हमें जो वेट है वो eight thirty eight thousand plus vacancies का है। हो सकता है इससे ज़्यादा हो जाए, फोर्टी थाउजेंड प्लस हो जाए या फोर्टी टू थाउजेंड प्लस हो जाए, वो पता नहीं है, कम ज़्यादा भी हो सकती हैं। लेकिन यहाँ पे सबसे अच्छी बात तो ये है कि टेंथ और ट्वेल्थ वाले कैंडिडेट और इवन ग्रेजुएशन वाले भी अप्लाई कर सकते हैं टेंथ के बेसिस पे। यहाँ पे ना तो कोई एग्ज़ाम होना है, यहाँ पे आपकी डायरेक्ट मेरिट बेसिस पे सिलेक्शन जो होती है हमेशा की तरह, जो कि सर्कल वाइज रहती है। जो मेरिट कट ऑफ होगी वो मैं आपको आगे बताऊंगा ही। नेक्स्ट टाइम जो भी वीडियो बनाऊंगा उसमें स्पेशल इसके लिए बनाऊंगा कितनी कम से कम जो है यहाँ पे मेरिट जाएगी, ठीक है। सो बाकी पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दे रहा हूँ कि इसके लिए नोटिफिकेशन जल्द ही आउट होने वाला है। फिर भी आपको कोई डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता ही सकते हैं। मैं आपके लिए सभी तरह की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट अपडेट जो है वो लेकर आता ही रहता हूँ। तो चलिए चलते हैं रिक्रूटमेंट अपडेट के ऊपर। तो ये मैं आपको बाकी दिखा चुका हूँ, इसका मैंने लिंक भी डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया हुआ है। तो ये था नोटिफिकेशन आज का जो कि जीडीएस की वैकेंसीज के लिए है। अब मैं आपको मिलूंगा नए नोटिफिकेशन के साथ नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद जी।